Hey guys, welcome to the brand new video. और आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं 60,000 के अंदर इस टाइम पर कौन कौन सी Best laptops हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे जिन laptops के बारे में बात करने वाला हूं उसमें आपको AMD का Ryzen 5 5600H या नहीं तो आपको उसमें Intel का Core i5 latest 11th generation processor मिलेगा। साथ ही आपको इस लैपटॉप में मिनिमम 8 GB का रैम, जिसको कि आप बाद में 16 GB तक अपग्रेड कर सकते हैं। साथ ही आपको इस लैपटॉप में 256 GB का SSD minimum देखने को मिलेगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपको यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा फुल HD display मिलेगा, जिसमें कि आप अपने टास्क को बहुत ही आराम से वाइब्रेंट तरीके से कर सकते हैं। एंड आपको इन सभी laptops में विंडोज़ 11 प्री इंस्टॉल्ड देखने को मिलेगा। साथ ही आपको इन सभी laptops में लेटेस्ट टाइप का port, Type C port, USB 2.0, USB 3.2, HDMI ports देखने को मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आज मैं आपसे बात करने वाला हूं Quick Payroll App के बारे में, जो कि लेबर लॉ एडवाइजर की तरफ से आता है। आपको यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो। यहाँ पर आपको मिलता है स्मार्ट ऑटो अटेंडेंस का फीचर, जहाँ पर कि आप अपने एम्प्लॉयज़ का अटेंडेंस यहाँ पर बना सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ पर मिलता है add multiple business and employees, मतलब कि आप यहाँ पर बाद में अपने डिफरेंट एम्प्लॉयज़ का नाम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पर मंथली रिपोर्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। एंड सबसे अमेजिंग फीचर इस ऐप का ये है कि आप यहाँ पर अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रैक कर सकते हैं कि वो कितना देर काम कर रहा है। आपको यहाँ पर punch in and punch out का भी ऑप्शन मिलता है, जिससे कि आप अपने एम्प्लॉयज़ का वर्किंग टाइम को बहुत ही आराम से देख सकते हैं। और ये ऐप बाईलैंग्वेज है, तो अगर आप इंग्लिश में कंफर्टेबल हैं तो अच्छी बात है, और अगर नहीं है तो आप यहाँ पर हिंदी में भी अपने इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। इस ऐप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो आप वहां से जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपने टास्क को बहुत ही ज़्यादा स्मूथली कर सकते हैं। तो सबसे पहले लैपटॉप का मैं बात करता हूं, जो कि हमारे पास है Lenovo का IdeaPad gaming 3 laptop. आपको यहां पर Intel का i5 latest 11th generation processor मिलता है। साथ ही आपको यहां पर 8 GB का रैम एंड 512 GB का SSD भी देखने को मिलता है। एंड आपको इस लैपटॉप में 4 GB का GTX 1650 graphics card भी मिलता है। तो आप इस लैपटॉप में अपने गेमिंग को, कोडिंग को, वेब ब्राउजिंग को एंड वीडियो एडिटिंग को बहुत ही आराम से कर सकते हैं। एंड आपको इस लैपटॉप में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ डिस्प्ले मिलता है, तो आप इसमें अपने टास्क को बहुत ही स्पीडली कर सकते हैं। आपको इसके डिस्प्ले से एक बहुत ही अच्छा इमर्सिव एंड वाइब्रेंट एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। उसके बाद HP का पेविलियन गेमिंग लैपटॉप है, जिसमें कि आपको AMD का Ryzen 5 5600H series processor मिलता है। तो आप इस लैपटॉप में भी अपने गेमिंग को, कोडिंग को, वीडियो एडिटिंग को बहुत ही आराम से स्मूथली कर सकते हैं। आपको यहाँ पर कोई भी ऐसा लैग देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही आपको इस लैपटॉप में 8 GB का रैम एंड 512 GB का SSD देखने को मिलता है एंड 4 GB का GeForce GTX graphics card भी आपको मिलता है। उसके बाद हमारे पास आता है Asus का TUF gaming F15 laptop, जो कि 2021 में लॉन्च हुआ था। आपको इस लैपटॉप में इंटेल का Core i5 10th generation processor मिलता है, जो कि H series का है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिलने वाली है। आप इस लैपटॉप में अपने गेमिंग को, कोडिंग को, वीडियो एडिटिंग को बहुत ही आराम से स्पीडली कर सकते हैं। एंड आपको इस लैपटॉप में 8 GB का रैम एंड 512 GB का SSD देखने को मिलता है। उसके बाद मैं बात करता हूँ HP Victus Ryzen 5 5600H series laptop के बारे में। तो आपको यहाँ पर मिलता है 8 GB का रैम एंड 512 GB का SSD। साथ ही आपको यहाँ पर 4 GB का GeForce GTX 1650 graphics card भी देखने को मिलता है। लास्टली हमारे पास आता है डेल का Inspiron 5418 laptop. आपको इस लैपटॉप में इंटेल का latest Core i5 11th generation H series processor मिलता है। तो आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छा स्पीड देखने को मिलेगा। साथ ही आपको इस लैपटॉप में 16 GB का रैम मिलता है एंड आपको यहाँ पर 512 GB का SSD भी देखने को मिलता है। तो आप इन सभी laptops में अपने डिफरेंट डिफरेंट टास्क को बहुत ही आराम से कर सकते हैं। आपको इस लैपटॉप में कोई भी ऐसा लैग देखने को नहीं मिलेगा। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, उससे मुझे बहुत ही खुशी मिलती है यहाँ पर। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी नहीं जाएं। तो मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।